पिछले सत्रों में हमने बीजीय व्यंजकों का जोड़ और घटाव सीखा था। दोस्तों, चलिए इस सत्र में बीजीय व्यंजकों का गुणन सीखते हैं। मान लीजिए कि यह एक सिनेमा घर है। हम देख सकते हैं कि यहाँ कुर्सियां पंक्तियों और स्तंभों में व्यवस्थित ढंग से रखी हुई है। मान लीजिए कि हर पंक्ति में कुल n और हर स्तंभ में कुल m कुर्सियां हैं। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सिनेमाघर में कुल कितनी कुर्सियां मौजूद हैं? बिल्कुल सही। कुर्सियों की कुल संख्या m और n के गुणनफल के बराबर होगी। हर पंक्ति और हर स्तंभ में मौजूद कुर्सियों की संख्याओं का गुणन सिनेमाघर में मौजूद कुर्सियों की कुल संख्या के बराबर होगा। अब सिनेमा देखने जाने वाले लोगों की संख्या जब बढ़ना चालू हुई, तब सिनेमा घर के मालिक ने सिनेमा घर के क्षमता को बढ़ाने का फैसला लिया। उसने हर पंक्ति में चार और हर स्तंभ में दो अतिरिक्त कुर्सियां लगवाई। तो अब हर पंक्ति में कुर्सियों की संख्या n योग चार और हर स्तंभ में कुर्सियों की संख्या m योग दो के बराबर हो गई। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सिनेमा घर में कुल कितनी कुर्सियां हैं? बिल्कुल सही, वह n योग चार और m योग दो के गुणनफल के बराबर है। दोनों परिस्थितियों में हमने दो बीजीय व्यंजकों का गुणन किया। पहली परिस्थिति में व्यंजक n और व्यंजक m का गुणन किया गया था। हम जानते हैं कि n और m दो एकपदी हैं। दूसरी परिस्थिति में व्यंजक n योग चार और व्यंजक m योग दो का गुणन किया गया था। हम जानते हैं कि n योग चार और m योग दो दो द्विपद हैं। हमने देखा कि कुछ परिस्थितियों में हमें बीजीय व्यंजकों का गुणन करना पड़ सकता है, पर दो व्यंजकों का गुणन कैसे किया जाता है? चलिए देखते हैं। शुरुआत में दो एक पदों के गुणन को देखते हैं। हमने पहली परिस्थिति में दो एक पदों के ऐसे गुणन को देखा था। N और m का गुणन nm के बराबर है। अब इन दो एक पदों को देखिए। चलिए इन दोनों एक पदों का गुणन करते हैं। ऐसे एक पदों का गुणन करते समय हम गुणांकों का गुणन पहले करते हैं और फिर उनके बीजीय गुणनखंडों का। इस प्रकार गुणन करने पर हमें यह गुणनफल मिलता है। अब इन दो एक पदों को देखिए। चलिए उनका गुणन करते हैं।
एक बार फिर हम पहले गुणांकों का और बाद में बीजीय गुणनखंडों का गुणन करेंगे। ठीक इस तरह तो गुणनफल यह होगा। अगर हम इन दो चरणों को ध्यान से देखें तो हम देखते हैं कि चर x के घातों को घातांक और घात के नियमों के आधार पर जोड़ा गया है। चलिए अब एक चरण आगे चलते हैं और यह देखते हैं कि एक एक पद और एक द्विपद का गुणन कैसे किया जाता है। चलिए एक एक पद और एक द्विपद लेते हैं और उनका गुणन करते हैं। शुरुआत करने से पहले हमें वितरण गुण को दोबारा देखने की जरूरत है। वितरण गुण हमें बताता है कि a और b योग c का गुणन a और b के गुणन और a और c के गुणन के योग के बराबर है। यह गुण हमें एक एक पद और एक द्विपद के गुणन करने में मदद करता है। ठीक वितरण गुण की तरह यह 2x और 3 का गुणन और 2x और 2y के गुणन के योग के बराबर होगा। अब यह दोनों एक पद और एक पद के गुणन हैं। हमने अभी-अभी देखा है कि दो एक पदों का गुणन कैसे किया जाता है। तो हमारा अंतिम गुणनफल यह होगा। अब जब हम जानते हैं कि दो एक पदों और एक एक पद व एक द्विपद का गुणन कैसे किया जाता है, एक द्विपद और एक त्रिपद के गुणन को समझना आसान होगा। मान लीजिए कि हमारे पास यह द्विपद और यह त्रिपद है। चलिए उनका गुणन करते हैं। अब वितरण गुण का उपयोग करके हमें यह मिलेगा। अब यह एक पद और बहुपद को गुणन करने की परिस्थिति है जो हमने अभी-अभी देखा था। वितरण गुण का यहाँ और यहाँ प्रयोग करके हमें यह मिलेगा। इस प्रकार सरलीकृत करने के बाद हमें यह परिणाम मिलेगा। इस सत्र में हमने देखा कि दो बीजीय व्यंजकों का गुणन कैसे किया जाता है। अगले सत्र में हम बीजीय व्यंजकों के गुणन के कुछ और उदाहरण देखेंगे।